दोस्तों इस वीडियो में आपको बताना लो लाड़ली भेन योजना के बारे में इससे लेट आपको पूरी जानकरी इस वीडियो में मिलने वाली है यह योजना क्या है कितने रुपए आपके अकाउंड में आएगे कौन-कौन फार्म भर सकता है इसकी पात्रता क्या है कौन सबस्ते तारिक से आपको पेमेंट मिलना लग जाएगा तो यह सारी जानकर आप इस video में देखने वाले हो जानने वाले तो आप इस वीडियो को देखते रहे चली सबसे पहले मैं आपको बता देतो जो लाड़ली भेन यह योजना है यह मद्द्य प्रद्द शरकार दुव जो कि इनके जनम दिन के टाइम इसको कर दिये लांच और इसमें क्या होगा कि हर भेन जो भी रेगे इस क्राइट एरिया से कंप्लीट हो जाएगी मतलब जो भी इस से इस इस फार्म के जो इलिजिबिल्टी यह उसको पूरा कर देगी तो उसके हर महीने में 10 तरिक को इसके अ आपको हर मेने के 10 तारिक को आपके अकाउंट में पेमेंट आएगा हजार रुपे का हर बेनों के खातों में उसके बाद में पहले साल के लिए जो इनका टोटल प्रावधान रखा गया वह 8000 करोड रुपे का है इस योजना में सरकार के द्वारा और इसमें कोई आपको आये प्रमान पत्र की अवशकता नहीं होगी इसमें नहीं पड़ेगी इसको तीन केटेगरी में निचित किया गया है यह जो केटेगरी है वो क्या है तो पहली जो केटेगरी है उसमें इन महिलाओं को सामिल किया गया है जो आर्थिक रूप से कमजोरे बहुत उन लोगों को क्य करें गाया इस योजना में सामील किया गया है दूसरी गठीवरी के अंतर व står महिला योजना में लाब ले सकती है जिनके पांच 5 एकड़ या उससे कम की जमीन होगी का एक जो केटिग्री आती है वह आती है जिसमें जो महिला है इसके लिए इस फार्म के लिए उसके बाद में जो जाती की बात करते है कि जिसे कौन-कौन सी जाती है इस फार्म को फिल कर सकती है तो जाती में कोई इसी नहीं है अनुसुची जाती जन जाती सारी पिछला वर गया सामानिस सभी इसमें इलिजीबल है इस फार्म को भरने के लिए तो यह हुई हमारी बात जो भी आपकी थी यह कव आजाएगे 10 तारिक को जून में 10 तारिक को आपके अकाउंट में पेमिंट आने लग जागा और यह जो रहेगा यह अभी मार्च और अप्रेल के यह तो हर मेंने की 10 तारिक को 10 जून से यह पेमिंट आपके अकाउंट में आने लगेगा और 10 जून से यह आपको मिलेगे पेसे अभी फार्म की प्रकरिया चलेगी जो कि मार्च और अप्रेल के बीच चलेगी तो यह हो गया मेंने के लिए जो नियुन टम आयू वह 30 वर्स होना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा जो इसके आई होए वह साट वर्स होना चाहिए और कोई अच्छे पद या कोई अधिकारियों के या कोई पारसत बनी भी महिला है नहीं होना चाहिए जो पूरू में पारसत बनके अभी यह फाइदा उठा सके या किसी के घर में चार प के परेंग